Hello friends, welcome back to my channel. My name is Kapil and today in this video we are going to talk about YT Create application. ठीक है, तो हम YT Create application पे डायरेक्टली जाते हैं। यहाँ पे ऑलरेडी मैंने YT Create नाम का एप्लीकेशन जो है वो डाउनलोड कर लिया है। यहाँ पे आप देख सकते हो कि YT Create नाम का ये एप्लीकेशन है, जहाँ पर आपको YouTube का जो Gmail का, Google का ईमेल ID है, कोई भी उससे लॉगिन करना है। उससे लॉगिन करके आप इस एप्लीकेशन से डायरेक्टली वीडियो क्रिएट कर सकते हो। इसमें आप डायरेक्टली 3-4 इमेज मर्ज करके उसके ऊपर वीडियो एडिटिंग भी कर सकते हो। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैंने कुछ सैंपल क्रिएट किए हैं, ठीक है, तो आप देख सकते हो कि ये एक इमेज है, ठीक है। तो जनरली अभी लोग क्या करते हैं, आई कैचिंग और रिस्पॉन्स गेन करने के लिए कोई भी इमेज के ऊपर टेक्स्ट लगाते हैं और उसके बाद कुछ क्वेश्चन वगैरह करते हैं, नीचे सब्सक्राइब कमेंट वगैरह का let's say text भी डालते हैं, ठीक है। और ज़्यादा से ज़्यादा 1 मिनट में जितना एनिमेशन हो सकता है उतना एनिमेशन करते हैं, ठीक है। तो ये एक सिंपल ऑप्शन दिया गया है। आप यहाँ पे देख सकते हो कि उसके लिए कौन कौन से बेसिक फीचर यहाँ पे दिए गए ये एप्लीकेशन में। जैसे कि आप, मैंने बताया कि आप प्लस आइकन जिसमें यहाँ पर ऐड करके कोई भी एक इमेज ऐड किया, उसके बाद टेक्स्ट यहाँ पर नीचे आप देख सकते हो कि कोई भी एक टेक्स्ट का ऑप्शन है, तो टेक्स्ट का ऑप्शन भी यहाँ पे दिया गया है। स्टिकर वगैरह आप ऐड कर सकते हो, ठीक है। तो टेक्स्ट में कैसे जाओगे आप, जैसे ऐड टेक्स्ट करोगे तो ऐड टेक्स्ट इफेक्ट्स, तो इफेक्ट्स में जाओगे तो आपको बहुत सारे इफेक्ट्स मिल जाएंगे यहाँ पर, और उसी इफेक्ट्स को आप अप्लाई कर सकते हो। उसमें आपको डेफिनेटली अगर जैसे गूगल का, यूट्यूब का है तो आपको सब्सक्राइब वगैरह आइकन बहुत ही इजीली मिल जाएंगे, सब्सक्राइब लाइक सब्सक्राइब वाले आइकन मिल जाएंगे। बबल स्पीच आप देख सकते हो कि वो भी आपको मिल रहा है, ठीक है। और जैसे कॉलिंग वाला जैसे स्पीच बबल्स है, ठीक है, और अलग अलग variety of let's say titles आपको जैसे टेक्स्ट के ऑप्शन यहाँ पे मिलते हैं। तो ये काफ़ी अच्छा ऑप्शन है यहाँ पर टेक्स्ट का, ठीक है। अभी मुझे कुछ अप्लाई नहीं करना है, ठीक है, तो मैं यहाँ पे कैंसिल करूँगा। Let's say फिर से एडिटिंग, और यहाँ पर मुझे एडिटिंग जैसे बहुत सारे एनिमेशन रिप्लेस वगैरह ये कुछ चीज़ मुझे करना है, तो move to front move to back, अगर कोई चीज़ मुझे बैक साइड करनी है, फ्रंट साइड करनी है, तो ये भी एक ऑप्शन आ रहा है, ठीक है। अगर मुझे इसको डिलीट करना है तो जैसे मैं सिलेक्ट करूँगा डिलीट या डुप्लीकेट का भी ऑप्शन यहाँ पे मिल जाएगा, मैं यहाँ पे डिलीट कर दूंगा इसको। <clears throat> उसके अलावा अब हम बहुत सारे स्टिकर्स यूज़ करते हैं, अभी आजकल स्टिकर्स का डिमांड ज़्यादा चल रहा है, तो स्टिकर्स जैसे सब्सक्राइब मैंने ऑलरेडी बोल दिया सब्सक्राइब है, और बहुत सारे इमोजीज है, ठीक है, और ये एनिमेटेड स्मॉल एनिमेटेड ग्राफिक्स वगैरह के जो है वो भी आप यहाँ पे लोग अप्लाई करते हैं, ठीक है ना। तो ये उसमें आप सर्च का ऑप्शन यहाँ पे मिल जाएगा आपको, तो आपको स्पेसिफिक थिंग कुछ सर्च करनी है तो आप सर्च कर पाओगे यहाँ पर भी।
तो ये सब चीज़ आप इजीली अगर आप शॉर्ट्स वीडियो बनाते हो तो शॉर्ट्स वीडियो के लिए बहुत ही इफेक्टिव रहेगा ये। डेफिनेटली लॉन्गर वीडियो के लिए भी है, लेकिन लॉन्गर वीडियो में हम ज़्यादा कुछ ये चीज़ अप्लाई नहीं करते, ठीक है। लेकिन it is a good thing actually, YouTube directly provided those things inbuilt. अगर आप डायरेक्टली ऑडियो अप्लाई करना चाहते हो तो ऑडियो भी यहाँ से आप अप्लाई कर सकते हो। देखिए यूट्यूब की खुद की लाइब्रेरी यहाँ से ओपन हो जाती है, ठीक है। तो आप डायरेक्टली कोई भी सॉन्ग यहाँ से अप्लाई करना है, यहाँ से ही सॉन्ग अप्लाई करो, आपको कोई कॉपीराइट का इशू यहाँ पे नहीं आएगा, ठीक है। साउंड इफेक्ट है और your music, आपने जो भी म्यूजिक सिलेक्ट किए हैं वो आपको यहाँ से मिल जाएंगे, ठीक है। तो ये हो गई बात साउंड के रिलेटेड। आप वॉइस ओवर करना चाहते हैं, ठीक है, अगर आपने ऑलरेडी वीडियो बना लिया है उसके बाद आपको वॉइस ओवर करना है तो ये ऑप्शन भी यहाँ पे आपको मिल जाएगा। आप कुछ इमेज करो और लेट से ये इमेज के ऊपर मुझे यहाँ पर वॉइस ओवर करना है, मैं वॉइस ओवर का अब उसका रिक्वेस्ट जो भी है एक्सेस दे दूंगा। और उसके बाद मैंने यहाँ पर जैसे रिकॉर्ड ऑलरेडी करना स्टार्ट कर लिया है तो ये ऑप्शन मुझे वॉइस ओवर भी कर देगा, ठीक है। तो उसके बाद मुझे वॉइस ओवर में कहाँ तक करना है, ठीक है, तो वो ऑप्शन मैं सिलेक्ट कर सकता हूँ, ठीक है। अभी डन हो गया मेरा, ये डन कर लिया। तो मैं उसके बाद मैं सिलेक्ट कर सकता हूँ कि ये वॉइस ओवर मुझे अप्लाई करना है या बैकग्राउंड म्यूजिक अप्लाई करना है कितना। तो यहाँ पे आप साउंड में जाओगे, ठीक है, और मैं देखते हैं अभी हम वो कैसे कंट्रोल कर सकते हैं, ठीक है। तो let's see, तो इनबिल्ट म्यूजिक वगैरह, ठीक है, ये अगर आपको स्प्लिट करना है कितने टाइम के लिए ये इमेज डिस्प्ले करना है, ठीक है, तो ये ऑप्शन भी आपको यहाँ सब मिल जाएगा, आप उसको कंट्रोल कर सकते हो, ठीक है। स्प्लिट करना चाहते हो, ठीक है, अगर ये आपको 5 सेकंड से कम करना है तो आप यहाँ से उसको कम ज़्यादा कर सकते हो, ठीक है। तो ये मेरा इमेज 2 सेकंड तक की विजिबल होगा, तो ये ऑलरेडी डायरेक्टली उसके ऊपर मुझे फिल्टर अप्लाई करना है तो ये बहुत ही अच्छा है कि डायरेक्टली मैं कोई भी इमेज के ऊपर फिल्टर अप्लाई कर सकता हूँ यहाँ पर। तो ये काफ़ी हद तक अच्छे ऑप्शंस दिए गए जो आपको ज़्यादा, अभी दूसरे केस में अगर आप ये ऐप नहीं यूज़ करते हो तो आपको वो पहले वीडियो एडिट करना पड़ेगा, एक्सपोर्ट करना पड़ेगा और वो एक्सपोर्ट करके आप फिर से यूट्यूब में अपलोड करोगे, जिसमें यूट्यूब का म्यूज़िक आप अपलोड करोगे, ठीक है। तो ये थोड़ा ज़्यादा एक दो स्टेप और ज़्यादा हो जाता है उसके बल्कि आप यहाँ पे डायरेक्टली ये स्टेप पे भी जा सकते हो। आप इफेक्ट डायरेक्टली अप्लाई करना चाहते हो कोई भी ये इमेजेस से वीडियो पे, तो ये वाले डायरेक्टली आप इफेक्ट्स भी अप्लाई कर सकते हो। हालांकि यहाँ पे इफेक्ट मुझे ज़्यादा उतने कुछ खास इफेक्ट नहीं लगे, जो कि ओके ओके आप इसमें से एक दो इफेक्ट यूज़ कर सकते हो, लेकिन ज़्यादा उतने अट्रैक्टिव इफेक्ट्स नहीं है, जैसे कि इंस्टा और अलग Facebook में आपको ज़्यादा इफेक्ट्स मिल जाते हैं। यहाँ पे एक और अच्छा ऑप्शन दिया कि आप डायरेक्टली इमेज की ब्राइटनेस कॉन्ट्रास्ट यहाँ से ही कंट्रोल कर सकते हो, तो ये एक चीज़ अच्छी बात है। आपका जो अगर आप कैमरा का सेटिंग आपने कुछ फिल्टर्स अप्लाई करना भूल गए हो, उसके ऊपर से आपको कुछ चेंज करना है, ठीक है, तो ये आप यहाँ से कर सकते हो। तो ये एक अच्छी बात है कि ब्राइटनेस, कॉन्ट्रास्ट एंड हाईलाइट वगैरह जो भी आपको यहाँ से चेंज करना है, स्किन टोन वगैरह भी ऑप्शन दिया गया है, तो ये काफ़ी हद तक आपको हेल्प करेगा आपके वीडियो को एडिट करने के लिए, ठीक है।
तो ये सब चीज़ें थी। अभी हम जाएंगे let's say sound पे, वॉइस ओवर हमने ऑलरेडी किया है, ठीक है। तो let's see अभी हम एडिट में यहाँ पे डायरेक्टली एक्सपोर्ट का ऑप्शन है, ठीक है। हम एक्सपोर्ट पे डायरेक्टली लास्ट पे जाएंगे, ठीक है। बैक करता हूँ मैं यहाँ से, ये क्लोज करूँगा, ठीक है। ओवरले में भी आप कर सकते हो कि दो आपको इमेजेस, दो वीडियो एक के ऊपर एक करना है, तो वो ऑप्शन भी आपको दिया गया है। मतलब काफ़ी हद तक वीडियो एडिटिंग के ऑप्शन दिए गए आपको। क्रोमा की आपको यहाँ पे नहीं मिलेगा क्योंकि क्रोमा की का फीचर मैंने तो एटलीस्ट नहीं दिखा है जो यहाँ पे अवेलेबल है, ठीक है। उसके बाद साउंड्स में जाते हैं, ठीक है। Let's say कोई भी एक साउंड मैं सिलेक्ट करता हूँ, यहाँ से अप्लाई कर देता हूँ, आप उसको सिलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। और मैं यहाँ पे ज़्यादा प्ले नहीं करूँगा क्योंकि वैसे कॉपीराइट का इश्यू तो नहीं आएगा, थोड़ा बहुत मैं प्ले कर सकता हूँ, ठीक है ना। तो वो ठीक है, तो वो जो अभी हमने वॉइस ओवर किया था वो भी यहाँ पर आ रहा है, ठीक है। अभी देखेंगे कि मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि अगर आप साउंड को कैसे कंट्रोल करना चाहते हो, तो ये देखो लेयर्स ऑलरेडी यहाँ पर दिखाई गए हैं। तो ये अगर मुझे ये कमेंट मुझे चेंज करना है तो ये डायरेक्टली ड्रैग एंड ड्रॉप आप उसको कहाँ तक दिखाना है यहाँ से डायरेक्टली कंट्रोल कर सकते हो, ठीक है। और ये वाला साउंड का ऑप्शन है, ठीक है, ये मेरा साउंड है, ये बाय डिफ़ॉल्ट ये वाला साउंड है, ठीक है। और उसका वॉल्यूम देखो तो यहाँ पे मेरा वॉल्यूम में 100% है, ये उसको मैं म्यूट भी कर सकता हूँ, ठीक है। और उसके बाद मेरा जो वॉइस ओवर वाला साउंड है, ठीक है, वो सिलेक्ट करके उसका परसेंटेज भी मैं सिलेक्ट कर सकता हूँ, ठीक है। तो ये अगर मैं इसका वॉल्यूम में जाऊँगा और इसका वॉल्यूम में 0% कर दूंगा तो वो मेरा वॉइस ओवर जो है वो उसका साउंड नहीं दिखाई देगा। अगर मुझे लग रहा है कि मेरा वॉइस का जो मेरा वॉइस ओवर है वही मुझे दिखाना है वीडियो में, तो मैं उसका वॉल्यूम 100% करूँगा। आप अपना परसेंटेज अपने हिसाब से सेट कर सकते हो। तो ये वॉइस ओवर फंक्शनलिटी भी काफ़ी हद तक अच्छा दिया गया है। मेरे लिए ये नेसेसरी नहीं है तो मैं इसको 0 कर दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपको ऑडियो क्लीनअप का ऑप्शन, ऑडियो का क्लीनअप का ऑप्शन मैंने अभी तक यूज़ नहीं किया है, लेकिन या I don't know, maybe I will try out again and let you know if it is what exactly it is, okay. तो अभी थोड़ा वो टाइम ले रहा है, ठीक है। I don't know what audio cleanup it is, लेकिन मैं चलो हम उसको कैंसिल कर देते हैं। ये डायरेक्टली मेरे मोबाइल में जाके और एंड अप कर दूंगा। फिर से मैं YT create में जाऊंगा, वही प्रोजेक्ट ओपन करता हूँ, ठीक है। तो मुझे वो इंटरफेस डायरेक्टली मिल जाता है। लास्ट ऑप्शन जैसे यहाँ पे अंडू ये वाला जो ऑप्शन है मैं, ठीक है, I think somewhere it went wrong. तो मेरा जो अभी स्क्रीन है YT create का वो समहाउ डिस्टर्ब हो गया है, ठीक है। तो मैं फिर से जाऊंगा और let's say मेरे YT की ओके क्योंकि मैंने YT create का जो एप्लीकेशन let's view का जो ऑप्शन है वो मैंने डिसेबल ऑल क्लोज हो गया था तो वो क्लोज हो चुका है। फिर से मैं इनेबल कर रहा हूँ, शेयर my screen कर दूंगा तो मेरा वो डेफिनेटली वो विजिबल हो जाएगा। सॉरी फॉर this, actually हमने थोड़ा अलग प्रेस करने के चक्कर में थोड़ा ये चेंज हो गया था, ठीक है। अभी हम फिर से वहाँ पे जाते हैं, अपना जो ऑप्शन है ठीक है, तो YT create application में फिर से जाएंगे। YT create application में यहाँ पे जाए तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि अंडू और रिडू का ऑप्शन आपको मिल जाता है और उसके ऊपर से यहाँ पर आपको एक्सपोर्ट का भी ऑप्शन मिलेगा। ये एक्सपोर्ट में आप एक्सपोर्ट रेशियो सिलेक्ट कर सकते हो कि आप वर्टिकल फॉर्मेट या हॉरिजॉन्टल फॉर्मेट कौन से फॉर्मेट में जाना चाहते हो। डेफिनेटली अगर आप शॉर्ट वीडियो बनाते हो तो 9:16 में जाओगे, अगर आप वर्टिकल हॉरिजॉन्टल वीडियो बनाते हो, लॉन्ग वीडियो बनाते हो तो 16:9 पे जाओगे। उसके हिसाब से आपको एडिटिंग करना भी, तो ये सिलेक्शन आपको पहले ही करना होगा क्योंकि ये सिलेक्शन अगर आप चेंज करते हो तो आपका सब कुछ डिस्टर्ब हो जाता है। ठीक है, तो ये आपको सेटिंग बहुत पहले करना पड़ेगा, उसके बाद आप एडिटिंग मोड में जाइए तो आपको सब कुछ बराबर दिखेगा। एट the end आपको एक्सपोर्ट का ऑप्शन सिलेक्ट करना है। आप जैसे ही एक्सपोर्ट करोगे तो वो फ्रेम रेट और कौन सा फाइल फॉर्मेट और क्वालिटी let's say standard 720p पे या 1080 पे आपको कौन से रिजोल्यूशन पे जाना है वो आपको बताएगा। आप सिलेक्ट करके उसको एक्सपोर्ट कर सकते हो। एक्सपोर्ट करने पे डायरेक्टली आपका यूट्यूब का जो चैनल है वो ओपन हो जाता है और वो चैनल पे आप डायरेक्टली आपका जो टाइटल डिस्क्रिप्शन वगैरह सो भी सेट करना चाहते हो डायरेक्टली सेट करके आपका वीडियो एक्सपोर्ट हो जाएगा। तो ये बहुत ही इजी है क्योंकि आपको ज़्यादा दिक्कत इस एप्लीकेशन में यूज़ करने में नहीं आनी चाहिए। ओवरऑल मेरा जो एक्सपीरियंस रहा है वो बहुत ही स्मूथ है, ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन यहाँ पे नहीं है। फास्ट एप्लीकेशन भी इसका रिस्पॉन्स भी बहुत फास्ट है। दूसरे एप्लीकेशन में जैसे मैं पहले पावर डायरेक्टर यूज़ करता था तो पावर डायरेक्टर में भी आपको थोड़ा बहुत एक्सपोर्ट जब आपको थोड़ा टाइम लेता है, तो यहाँ पर आपको एक्सपोर्ट में भी मुझे तो स्पीड काफ़ी अच्छी दिखी। तो ओवरऑल मेरा एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा है। मैं सजेस्ट करूँगा कि आप डायरेक्टली YT create, अगर आप नॉर्मल वीडियो बनाते हो नॉर्मल वीडियो एडिटिंग के लिए, तो ये बेस्ट एप्लीकेशन मुझे तो लगा। तो आप इस एप्लीकेशन को यूज़ कर सकते हो। और अभी तक आप इस वीडियो में बने रहे हो तो thanks for watching this video. And now हम ये वीडियो को स्टॉप करेंगे। मेरा स्क्रीन शेयरिंग भी मैं सपोर्ट ख़त्म कर रहा हूँ। Thanks for watching this video, have a good day, bye.